Linear algebra का ये पांचवा लेक्चर और ये फाउंडेशन का पांचवा लेक्चर। अभी तक फाउंडेशन में आपको हम चार वीडियो दे चुके हैं, पांचवा वीडियो है। इसमें हम एन टपल्स के बारे में जानकारी लेंगे। N tuple, N tuples over a field, कोई भी फील्ड, अब फील्ड को जनरलाइज करना है। इसके पहले वीडियो में हम फील्ड ऑफ फिजिकल स्केलर्स की बात किए थे। अब कोई भी फील्ड हो, let F plus dot be a field, let A one comma A two comma so on comma A N. देखो ये कामा <laughs> की व्याकरण समझ लो, A one comma A two comma so on, फिर कामा ए एन। बच्चे जो गलती करते हैं वो इस कामा को लगाने में, इस कामा को लगाने में गलती करते हैं, बस ऐसे लिख देते हैं, तरीका है ठीक नहीं। कुछ बच्चे यहाँ तो कामा लगाते हैं लेकिन यहाँ नहीं लगाते हैं, बहुत ही कम बच्चे हैं जो यहाँ भी कामा यहाँ भी कामा लगाते हैं। तो ये सभी आप हमसे सीखिए। Be elements of F, be elements of F that is scalars. मैं आपको बता चुका हूं कि किसी भी फील्ड के एलिमेंट को हम स्केलर कहेंगे, अभी इसके पहले वाले वीडियो में हमने बताया था। Then अल्फा से हम डिनोट कर रहे हैं bracket A one comma A two comma so on comma A N. इस ब्रैकेट में हमने एन कोऑर्डिनेट्स लिख दिया, इनको हम कोऑर्डिनेट्स कहते हैं। और इसी पूरे को, इस पूरी व्यवस्था को हम बोलेंगे एन टपुल। एन कोऑर्डिनेट्स वाले इस व्यवस्था को हम एन टपुल, है ना। अब देखो टपुल उच्चारण को लेकर के थोड़ा सा बहुत दिमाग में मत इधर उधर जाल जाल रखना। जैसे T A B L E table, तो टेबल को टेबल भी बोलते हैं, टेबल भी बोलते हैं, टेबल भी बोलते हैं, ठीक है ना। तो इसमें हम कोई बहुत विवाद नहीं खड़ा करना चाहते हैं। वैसे ये टपुल, हम टपुल बोल रहे हैं, टपुल, टपिल, टुपल, टुपल भी इसको लोग पढ़ते हैं, टुपल, एन टुपल, मैं एन टपल बोल रहा हूँ। Then alpha equal to फला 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 is called an N tuple. देख लो सब चीज, एन टपुल के बीच में हाइफन रहेगा। एन क्यों लगेगा? क्योंकि इसके उच्चारण में एन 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 ए पहले निकल रहा ना, वावेल निकल रहा है मुंह से, इसलिए यहाँ पे एन लगेगा। N tuple is called an N tuple over the field F, यही है एन टपुल।
अगर इसमें कोऑर्डिनेट्स की संख्या हम थ्री कर दें तो उसको हम बोलेंगे थ्री टपुल। कोऑर्डिनेट्स की संख्या टू कर दें तो उसको टू टपुल ना बोलकर उसको ऑर्डर्ड पेयर बोलेंगे। और अब कोऑर्डिनेट की संख्या एक कर दें तो ऐसा नहीं कर सकते, फिर वो अपुल टपुल पपुल ये सब नहीं बोला जाएगा, फिर वो सिंगल एलिमेंट हो जाएगा। अब ये एन टपुल का एक सेट हम बनाने जा रहे हैं। लेट, या अगर हम ऐसे कह लें, नहीं जाने तो बहुत लिखने से बहुत टाइम खर्च हो जाएगा, लिखो let V be the set of all n tuples over capital F. फिर लिखे लेट प्लस वन डिनोट, हाँ वैसे डिनोट्स लिखते हैं लेकिन लेट से जब वाक्य की शुरुआत करते हैं तो यहाँ डिनोट लिखते हैं। Let plus one denote sum of two n tuples, sum of two n tuples, then V plus one, ये जो अलजेब्रिक सिस्टम है ये एक अबेलियन ग्रुप बनाएगा, बनाएगा, इज एन अबेलियन ग्रुप माने commutative group, is an abelian group. Abel नाम के मैथमेटिशियन पर नामकरण हुआ है अबेलियन, इसलिए मैं सम्मान में हमेशा अबेलियन में ए बड़े से ही लिखता हूँ, जबकि बुक्स वगैरह में यहाँ छोटे से ए लिखा हुआ है होगा, उसका चाहे जो कारण हो मैं उसको फॉलो नहीं करूँगा, मैं अबेल को जरूर ही सम्मान दूंगा कैपिटल ए लिख करके। अबेल के बारे में थोड़ी सी जानकारी मैं ज़रूर देना चाहूँगा। अबेल नाम के जो मैथमेटिशियन थे वो बहुत गरीब थे, इतने गरीब थे वो कुपोषण से मर गए, ठेठ बोले तो खाए बिना मर गए, कुपोषण से मर गए। और दो दिन की नौकरी उन्होंने किया था बस, प्रोफेसर की नौकरी लगी, दो दिन में मर गए। तो ये एक आदर्श है गरीब के लिए, यानी कि एक बहुत ही गरीब जिसे खाने को नहीं अट रहा है वो भी एक अच्छा मैथमेटिशियन बन सकता है, यदि ईश्वर ने उसको मेधा दिया है, यदि ईश्वर ने उस पर कृपा किया है तो। खैर आगे बढ़ते हैं। तो ये अबेलियन ग्रुप है, इसमें बहुत ज़्यादा हम नहीं लिखेंगे पढ़ेंगे, लेकिन ये हम जरूर कर देना कि चलो पहले कोई भी तीन ले लें, क्योंकि फॉर ऑल फॉर ऑल करके लिखना होता है ना, तो ए नहीं ए नहीं करके लिखेंगे, ले लिया जाए। Let Alpha equal to n tuple A one comma A two comma so on comma A n and beta equal to n tuple B one comma B two comma so on comma B n and gamma equal to n tuple C one comma C two comma so on comma C n be any three elements of capital V, यानी be any three n tuples over F. Then number एक, अल्फा और बीटा को जोड़ना है, जोड़ने के लिए इस चिन्ह की व्यवस्था किया हमने, तो जोड़िए। तो ये जोड़ने का नियम है, एन टपुल्स को कैसे जोड़ा जाता है। एन टपुल्स को जोड़ने का नियम है करस्पॉन्डिंग कोऑर्डिनेट्स जोड़ दिया जाता है। <coughs> ऑर्डर्ड पेयर्स को कैसे जोड़ते हैं, करस्पॉन्डिंग कोऑर्डिनेट्स जोड़ देते हैं, बस उसी का जनरलाइजेशन कर दो। थ्री टपुल्स, तीन कोऑर्डिनेट वाले तीन दो ब्रैकेट कैसे जोड़ेंगे, पहले में पहला, दूसरे में दूसरा, तीसरे में तीसरा। तो ये हो गया A one plus B one comma A two plus B two comma so on comma A n plus B n. क्या ये वी में होगा? हाँ होगा। क्यों? क्योंकि इसका प्रत्येक कोऑर्डिनेट स्केलर है। क्यों स्केलर है? क्योंकि ये प्रत्येक कोऑर्डिनेट स्केलर है, ये सारे कोऑर्डिनेट्स स्केलर हैं, ये सारे कोऑर्डिनेट्स स्केलर हैं, स्केलर में स्केलर जोड़ेंगे तो स्केलर आएगा। Belongs to V because each coordinate या each A I plus B I ऐसे करके लिख दो, बिलोंग्स टू एफ। तो क्लोजर लॉ हो गया, क्लोजर एग्जाम हो गया, क्लोजर एग्जाम की बातचीत हो गई। थोड़ा संक्षेप में लिख रहा हूं। Number two, alpha plus one bracket beta plus one gamma. तो पहले बीटा और गामा को जोड़ दो, दिस प्लस दिस, और फिर बाएं तरफ से उसमें इसको भी जोड़ दो, क्या स्थिति बनेगी? N tuple A one plus bracket B one plus C one comma A two plus bracket B two plus C two comma so on comma A n plus bracket B n plus C n, ऐसी बनेगी व्यवस्था। चूंकि ये जो कोऑर्डिनेट्स में नंबर्स लिखे हुए हैं, जो भी एलिमेंट्स लिखे हुए हैं, ये सब के सब स्केलर्स हैं, ये सब के सब स्केलर्स हैं, और स्केलर्स का जो सेट होता है उसको कैपिटल एफ से डिनोट करते हैं, वो फील्ड बनाता है, है ना, एफ इज ए फील्ड।
फील्ड एडिशन के साथ ग्रुप बनाता है, इसलिए एडिशन उसमें एसोसिएटिव होगा by definition of group. Associativity लगा रहा हूं अंदर ही अंदर। N tuple bracket A one plus B one plus C one comma bracket A two plus B two plus C two comma so on comma bracket A N plus B N plus C N. Logic लिखना जरूरी है। बाई, बाई एसोसिएटिविटी, तो अस-, अब देखो इधर जगह कम होता है, यहीं लॉजिक लिखना होता है, थोड़ा शॉर्ट में लिखते हैं। By associativity for addition in F, इतने बड़े सेंटेंस को symbolically in short in brief हम ऐसे लिख दिए, by associativity for addition in F. फिर इसको जब ब्रेक करिएगा तो जो जोड़ का नियम है, पहला धन पहला, दूसरा धन दूसरा, तीसरा धन तीसरा, एनवा धन एनवा, उसी हिसाब से स्प्लिट भी तो होगा, डिकम्पोज भी तो होगा, विखंडित भी तो होगा। यानी कि ये बराबर हो जाएगा N tuple A one plus B one comma A two plus B two comma so on comma A N plus B N और plus N tuple C one comma C two comma so on comma C N. दो एन टपुल्स को जोड़ने के लिए ये सिंबल है। निश्चित रूप से ये क्या चीज़ है, अल्फा प्लस वन बीटा है और प्लस वन गामा, तो ये हो गया एसोसिएटिव, एसोसिएटिव एक्सियम, समझ रहे हैं ना। क्योंकि any three alpha beta gamma के लिए ट्रू है, इतना इक्वल टू इतना, इसका मतलब this will be true for all alpha beta gamma belonging to capital V. वो सब हम लिख नहीं रहे हैं, बस ऐसे ही बोल दे रहे हैं। नंबर तीन, थीटा से हम डिनोट कर रहे हैं इस एन टपुल को जिसके सारे के सारे एन कोऑर्डिनेट्स जीरो हैं। This N tuple is denoted by theta. यही एडिटिव आइडेंटिटी होगा ना, क्योंकि ये जो जोड़ का नियम है, पहला में पहला, दूसरा में दूसरा, तीसरा में तीसरा, एनवे में एनवा जोड़ा जा रहा है, तो किसी भी कोऑर्डिनेट में जीरो चाहे बाएं से जोड़ेंगे चाहे दाहिने से जोड़ेंगे, उस कोऑर्डिनेट पे असर नहीं पड़ेगा। हो गई आइडेंटिटी का आइडिया लग गया हमें। चूंकि इसके सारे कोऑर्डिनेट स्केलर हैं इसलिए ये वी का एलिमेंट होगा। कारण मैं लिख रहा हूं, जैसा कि zero belongs to F, zero F में होगा ना, एफ फील्ड है, फील्ड एडिशन के लिए ग्रुप बनाता है, तो एडिटिव आइडेंटिटी जीरो फील्ड में तो होगा ही होगा। Is additive identity, is the additive identity.
Is the additive identity of capital V as alpha plus 1 theta equal to alpha equal to theta plus alpha for all alpha belonging to V. Fourth, कोई भी एन टपुल हम ले लें, अल्फा बीटा गामा क्या है लिखा हुआ है, alpha belongs to V implies that सारे कोऑर्डिनेट्स फील्ड में होंगे, स्केलर्स होंगे। A one comma A two comma so on comma A N belongs to F. F field है, फील्ड एडिशन के साथ ग्रुप बनाता है, यानी कि फील्ड में जो भी एलिमेंट है उसका एडिटिव इनवर्स भी फील्ड में होगा, यानी कि minus A one comma minus A two comma so on comma minus A N belongs to F. चूँकि ये सारे के सारे एलिमेंट्स फील्ड में हैं, इसलिए इनके द्वारा बना हुआ एन टपुल भी फील्ड में होगा। Minus A one comma minus A sorry इनके द्वारा बना हुआ एन टपुल वी में होगा। Minus A one comma minus A two comma so on comma minus A N belongs to V. और जो जोड़ का नियम है, जोड़ने का जो नियम है, पहला को पहला में, दूसरा को दूसरा में, तीसरा को तीसरा में, तो सोचिए जब अल्फा को इसमें जोड़ोगे, A one minus A one में जुड़ेगा, A two minus A two में जुड़ेगा, A N minus A N में जुड़ेगा, चाहे बाएँ से जुड़ेगा चाहे दाहिने से जुड़ेगा, हर स्थिति में क्या मिलेगा आपको? जीरो। सारे कोऑर्डिनेट जीरो हो जाएंगे, यानी आपको थीटा मिल जाएगा। तो हमें आइडिया लग रहा है कि this is additive inverse clearly. Minus A one comma minus A two comma so on comma minus A N is the additive inverse, is the additive inverse of alpha. That is alpha का एडिटिव इनवर्स माने minus alpha is this n tuple, n tuple minus A one comma minus A two comma so on comma minus A N. और ये वी का एलिमेंट है, यानी माइनस अल्फा वी में हो गया। तो देखो हम यहाँ से शुरू किए थे, यदि अल्फा वी में है तो माइनस अल्फा भी वी में है, यानी वी के हर एलिमेंट का एडिटिव इनवर्स भी वी में होगा। तो ये होगा एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी, ये वाला, ये वाला एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्सेस। तो हो गया जो हमने क्लेम किया था कि V comma plus one is an abelian group. No, abelian group में कम्यूटेटिव एग्जाम अभी बाकी है, एक एग्जाम बाकी भैया। Fifth, Alpha plus one beta equal to A one plus B one comma A two plus B two comma so on comma A n plus B n. A one, A two, A n, B one, B two, B N, ये सब के सब स्केलर्स हैं, फील्ड के एलिमेंट्स हैं ना। फील्ड एडिशन के साथ अबेलियन ग्रुप बनाता है, इसलिए एडिशन के लिए कम्यूटेटिव लॉ फील्ड में होल्ड करेगा, तो यहाँ पे हम उसका उपयोग कर ले रहे हैं। इसको हम लिख दे रहे हैं B one plus A one, इसको हम लिख दे रहे हैं B two plus A two and so on, इसको हम लिख दे रहे हैं B n plus A N. Logic हम दे रहे हैं, कहाँ कैसे लिख दिए, किस अधिकार से लिख दिए, तो लिखिए बाई, बाई कम्यूटेटिविटी लिखना है। कम्यूटेटिविटी एक बड़ा शब्द है, तो C O double M dot लिख दिए, by commutative for addition in field F, और फिर इसको स्प्लिट कर दिया तो ये क्या आ जाएगा, बीटा प्लस वन अल्फा, तो ये हो गया commutative axiom, commutative axiom. Hence V comma plus one is an abelian group. तो आज हमने आपको बताया एन टपुल क्या है, एन टपुल को कैसे जोड़ा जाता है, करस्पॉन्डिंग कोऑर्डिनेट्स को ऐड कर देते हैं। सारे एन टपुल्स का जो सेट होता है वो एडिशन ऑफ एन टपुल्स के लिए अबेलियन ग्रुप बनाता है, यही मैंने अभी आपको बताया। इसके बाद हम आपको बताएंगे scalar multiplication of n tuple, कि किसी भी एन टपुल में स्केलर मल्टीप्लिकेशन माने किसी स्केलर से गुणा करना क्या चीज़ है। देखिए scalar multiplication of n tuples, let alpha equal to n tuple a1 comma a2 comma so on comma an be an n tuple. Then by definition ai belongs to F. Ai लिखने का मतलब हमने a1 लिख दिया, a2 लिख दिया, an सबके बारे में लिख दिया। Let A be an element of an element of field F, that is, let A be a scalar. Field का एलिमेंट होने का मतलब स्केलर होना। Let dot one denote scalar multiplication.
Then scalar A dot one n tuple alpha is defined as n tuple A dot A one comma A dot A two comma so on comma A dot A N. ये यानी क्या हुआ, ये जो स्केलर ए है उसका मल्टीप्लिकेशन प्रत्येक कोऑर्डिनेट में हो गया। चूंकि ए भी स्केलर है, A one, A two, A N सारे स्केलर्स हैं, किन्हीं भी दो स्केलर का प्रोडक्ट भी स्केलर होता है, तो इसलिए ये जो एन टपुल है ये एक एन टपुल है, which is, या लिख दीजिए where A dot A I belongs to F, यानी प्रत्येक कोऑर्डिनेट एफ में है, प्रत्येक कोऑर्डिनेट एक स्केलर है, तो ये भी एक क्या हो गया, एन टपुल हो गया। किसी भी एन टपुल में स्केलर से मल्टीप्लाई कर दें तो एक एन टपुल मिलता है, और मल्टीप्लाई करने का यही रूल होता है, यही ऑर्डर्ड पेयर में आप जानते हैं, कोई बहुत नई चीज़ थोड़ी है। किसी ऑर्डर्ड पेयर में किसी नंबर से गुणा करना हो तो क्या करते हैं, दोनों कोऑर्डिनेट में गुणा कर देते हैं, तो यही तो है। अब स्केलर मल्टीप्लिकेशन पर बेस्ड कुछ रिजल्ट्स हम लिखना चाहेंगे। स्केलर मल्टीप्लिकेशन पे based some results, some results oblique facts on scalar multiplication. Scalar multiplication. अब ये सारे रिजल्ट लिखने के लिए हमको दो एन टपुल चाहिए, दो स्केलर चाहिए। Let alpha equal to n tuple a one comma a two comma so on comma a n and beta equal to b one comma b two comma so on comma b n be any two, be any two n tuples over field capital F, यानी सारे कोऑर्डिनेट्स कैपिटल एफ के एलिमेंट्स हैं। Then each A I and each B I belongs to each A I and each B I is scalar. ठीक है भाई, फिर दो स्केलर अलग से ले ले रहा हूं मैं। Let A and B be any two Scalars, be any two scalars माने be any two elements of the field F, then look these results, facts. A alpha plus beta, अब एन टपुल्स को हम जोड़ रहे हैं इस चिन्ह से और किसी एन टपुल में हम गुणा कर रहे हैं इस चिन्ह से। ये तो अब लिखे नहीं है, कितना लिखें, इसके पहले सब लिखा ही हुआ था, समझ लीजिए। तो ये बराबर क्या होगा, ए डॉट वन, दो एन टपुल को जोड़िए तो क्या आएगा, A one plus B one comma A two plus B two comma so on comma A N plus B N. अभी अभी आपको हम पढ़ाए थे कि किसी भी एन टपुल में किसी स्केलर से गुणा करना है तो क्या होगा, हर कोऑर्डिनेट में उसका गुणा हो जाएगा, यानी हो जाएगा A dot bracket A one plus B one comma A dot bracket A two plus B two comma so on comma A dot bracket A N plus B N, ये ऐसा। अब ये अंदर सारे कोऑर्डिनेट्स <coughs> सारे कोऑर्डिनेट्स फील्ड के एलिमेंट्स हैं, सब के सब स्केलर्स हैं। और फील्ड में, फील्ड एक रिंग होता है ना, तो रिंग में मल्टीप्लिकेशन एडिशन पर डिस्ट्रीब्यूटिव होता है, बाएं से भी दाहिने से भी। तो मैं लेफ्ट डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगा रहा हूं हर कोऑर्डिनेट पर। तो ये हो गया equal to A dot A one plus A dot B one comma A dot A two plus A dot B two comma so on comma A dot A N plus A dot B N. ये बन गया एन टपुल। लॉजिक लिखिए, जरूर लिखिए, by left distributive law in the field F. अब जैसे दो एन टपुल जोड़े जाते हैं वैसे इसको डिकम्पोज करिए, स्प्लिट करिए, तोड़िए इसको, दो के सम में तोड़िए, तो ये हो जाएगा इक्वल्स टू पहला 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 लेकर के एक एन टपुल बनेगा। A dot A one comma A dot A two comma so on comma A dot A N plus one. अब दूसरा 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 उठाइए, A dot B one comma A dot B two comma so on comma A dot B N, ये रहा। And this is nothing but A dot one N tuple A one comma A two comma so on comma A N plus one. This is nothing but A dot one N tuple B one comma B two comma so on comma B N, and it is A dot one alpha plus one A dot one beta.
नेक्स्ट कितना हुआ, पहला था ना ये, हाँ दूसरा, A plus B dot one alpha equal to A plus B dot one alpha माने A one comma A two comma so on comma A N. A scalar है, बी स्केलर है, दोनों का सम भी एक स्केलर होगा, ये एक स्केलर है, इस स्केलर का गुणा हर कोऑर्डिनेट में हो जाएगा, यानी कुछ ऐसा लिखिए, A plus B dot A one comma A plus B dot A two comma so on comma A plus B dot A N, ऐसे। और अब ये सब फील्ड के एलिमेंट है, फील्ड में मल्टीप्लिकेशन राइट डिस्ट्रीब्यूटिव भी होता है एडिशन पे, तो राइट डिस्ट्रीब्यूटिव ला हम लगाने जा रहे हैं, तो जाएगा A dot A one plus B dot A one comma A dot A two plus B dot A two comma so on comma A dot A N plus B dot A N. ये रहा लॉजिक, लिखिए, जरूर लिखिए, by right distributive law in the field F. और अब इसे ब्रेक करिए दो के सम में, पहला पहला पहला, दूसरा दूसरा दूसरा, ऐसा लिखिए, A dot A one comma A dot A two comma so on comma A dot A N plus one, B dot A one comma B dot A two comma so on comma B dot A N. और ये कुछ और नहीं, ए डॉट वन अल्फा है और प्लस वन ये बी डॉट वन अल्फा है। A dot one alpha plus B dot one alpha और प्लस इसमें कन्वर्ट हो गया। कैसे कन्वर्ट हो रहा है सब आपको हम बता चुके हैं। ये वेक्टर है, ये वेक्टर है, तो दो वेक्टर का सम हम इस चिन्ह से दिखाते हैं। तो जो भी बात मैं लिख रहा हूँ पीछे पढ़ाई हुई चीज़ों के टेक्स्ट में, उसके रेफरेंस में, उसके कनेक्शन में है, आइसोलेट करके ना देखिएगा। Result number three, fact number three, field में स्केलर मल्टीप्लिकेशन आपको हम पढ़ाए थे ना, आज ही तो पढ़ाए थे इसी वीडियो में, इस वीडियो में पढ़ाए थे, इसके पहले वाले वीडियो में पढ़ाए थे, इसके पहले वाले वीडियो में, सॉरी इसके पहले वाले वीडियो में, उसी, उसी के रेफरेंस में सब चल रहा है। ए डॉट बी ये दो स्केलर का सिंपल मल्टीप्लिकेशन है और dot one alpha equal to alpha के हर कोऑर्डिनेट में इस स्केलर से गुणा हो जाएगा। A dot B dot A one comma A dot B dot A two comma so on comma A dot B dot A N, A ये बन गया एन टपुल।
ये सब नंबर्स जितने भी ये एलिमेंट्स लिखे हुए हैं सब फील्ड के एलिमेंट्स हैं, और फील्ड में मल्टीप्लिकेशन एसोसिएटिव होता है। क्यों? क्योंकि फील्ड एक रिंग है और रिंग में मल्टीप्लिकेशन के लिए सेमी ग्रुप बनता है। सेमी ग्रुप का मतलब क्लोजर लॉ और एसोसिएटिव लॉ तो होगा ही होगा। तो मल्टीप्लिकेशन के लिए फील्ड में एसोसिएटिविटी लगाइए तो ये बराबर हो जाएगा A dot bracket B dot A one comma A dot bracket B dot A two comma so one comma A dot bracket B dot A N. Logic लिखिए, जरूर लिखिए। By associativity for multiplication in the field F. और फिर क्या करें हम, देखो ए ए ए बाहर आ जाएगा, ए और बगल में बचेगा B dot A one comma B dot A two comma so on comma B dot A N. ये एन टपुल बचा, ये स्केलर बचा, दोनों के मल्टीप्लिकेशन कौन सा साइन होगा, ये साइन होगा, equal to A dot one bracket में इसका मान हम लिखना है, इसकी वैल्यू हम लिख रहे हैं, this is actually B dot one alpha. ये, ये देखिएगा ध्यान से, A dot B dot alpha equal to A dot B alpha. अब इस चिन्हों का हिसाब किताब समझ लीजिए आप। और फोर्थ प्रॉपर्टी जो हम लोग पढ़ चुके हैं उसको यहाँ वेरीफाई कर रहे हैं हम। One dot one alpha equal to alpha के हर कोऑर्डिनेट में वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो हो जाएगा one dot A one comma one dot A two comma so on comma one dot A N which is equal to A one comma A two comma so on comma A N which is alpha. तो one dot alpha equal to alpha. N tuple का अलजेब्रा हमने आपको पढ़ा दिया। एन टपुल किसे कहते हैं, दो एन टपुल्स को कैसे जोड़ेंगे, किसी एन टपुल में किसी स्केलर से कैसे गुणा करेंगे, और एन टपुल्स के जोड़ पे कितने रिजल्ट्स हैं सब, एन टपुल्स के स्केलर मल्टीप्लिकेशन पे कितने रिजल्ट्स मिले हमको, वो सब हमने इकट्ठा कर दिया। Three tuple, three tuple over a field, three tuple over a field ना, let A one comma A two comma A three belongs to F, F एक फील्ड है, then bracket A one comma A two comma A three, बस तीन ही रहेंगे, is called, is called a three tuple, tuple tuple tuple, three tuple is called a three tuple on capital F.
The set of all three tuples over F is denoted by is denoted by capital F three और कैपिटल एफ थ्री। समझ रहे हैं आप? तो इसी प्रकार से the set of all n tuples, अभी तो हम एन टपुल्स के सेट को कैपिटल वी लिखते चले आ रहे थे, लेकिन अब हम राज खोल रहे हैं कि इस सेट के लिए एक स्पेशल नोटेशन होता है। The set of all n tuples over F is denoted by capital F N और कैपिटल एफ एन। एन को ऊपर भी स्क्रिप्ट बना के लिखते हैं, नीचे भी स्क्रिप्ट बना के लिखते हैं। इसे ऊपर जो इंडेक्स होता है इसको सुपर स्क्रिप्ट कहते हैं, नीचे इंडेक्स होता है उसको सब स्क्रिप्ट कहते हैं। लेकिन ऐसे भी लिखा जाता है, ऐसे भी लिखा जाता है, कभी ऐसे लिखा मिलेगा, कभी ऐसे लिखा मिलेगा। हम भी कभी ऐसे लिख देंगे, कभी ऐसे लिख देंगे, तो आप समझ लीजिएगा। हम जानते हैं कि आर प्लस डॉट एक फी, फील्ड होता है, तो इस फील्ड पर जो set of all three tuples बनेगा वो कैसे बनेगा, आर थ्री या आर थ्री। हम जानते हैं कि सी प्लस डॉट भी फील्ड होता है, जानते हो ना। तो इस पर जो थ्री टपुल का सेट बनेगा सी थ्री और सी थ्री, ऐसे। ये नोटेशंस अब आगे मिलेंगे। फाउंडेशन का काम यहीं पे हम समाप्त करते हैं। मैं बार बार दोहराता हूं, ये मॉडर्न अलजेब्रा की दुनिया है बाबू, ये दुनिया ही अलग है। हाँ, यहाँ सब नोटेशंस बने हुए हैं, डेफिनेशंस बने हुए हैं, डिसिप्लिन बना हुआ है, अपना इसका ग्रामर है, इसकी भाषा, इसका व्याकरण, इसका सब संस्कार जो भी है, कल्चर सब अलग है। कभी भी जब मॉडर्न अलजेब्रा पढ़ते समय आप अन्य ब्रांचेस को कनेक्ट न करिएगा, ये बिल्कुल एकदम इंडिपेंडेंट अलग ब्रांच है। सारी बातचीत जो नोटेशंस गढ़े गए हैं उन्हीं के हिसाब से होती है। तो धीरे धीरे अपने आप को ढालिए, मॉडर्न अलजेब्रा कैसे पढ़ा लिखा जाए, और हमेशा लिख लिख के पढ़िए, मित्रों से बातचीत करिए। बातचीत करने से चीज़ें याद रहती हैं बहुत। और Linear Algebra का ये जो वीडियो का सिलसिला शुरू हुआ है, मैं समझता हूँ बहुत सारे वीडियोस बनेंगे, हो सकता है पचास वीडियो बन जाए। Linear Algebra बहुत बड़ा है ना असल में, तो Linear Algebra के सारे वीडियोस मैं अपने परम पूज्य गुरुजी डॉक्टर नरोत्तम जोशी को समर्पित कर रहा हूँ। B.Sc में इन्होंने मॉडर्न अलजेब्रा हमको पढ़ाया था और हमें इनकी क्लास में बहुत अच्छा लगता था। मॉडर्न अलजेब्रा से हमारी रुचि ही जाग गई, B.Sc से ही जाग गई। तो B.Sc में हमारा 50 में 48 नंबर था, 48 आउट ऑफ 50। एमएससी प्रीवियस में थोड़े कम थे, अब थोड़े कम हमारे लिए मतलब 70 प्लस, हाँ थोड़े कम माने हम इसके नीचे हम लोग कभी बात ही नहीं की। एमएससी फाइनल में हमारा स्पेशल पेपर मॉडर्न अलजेब्रा था, उसमें हम 120 आउट ऑफ 125, 125 में 120 नंबर पाए थे, वो भी 96% ही आएगा, जबकि हम असंतुष्ट थे, हमें और मिलना चाहिए था। मॉडर्न अलजेब्रा पढ़ने का अपना एक तौर तरीका है, लिखने का अपना एक तौर तरीका है, मैं आपको सिखाऊंगा। आप तय तो कर लीजिए कि आपको सीखना है कि नहीं। अगर सीखना है तो हमारे साथ चलिए। Thank you very much.